एक बयान जारी किया था। निर्मल
हाँ, मेरे समधी हैं, हम लोग के अत्यंत आत्मीय संबंध हैं जो हमेशा बने रहेंगे। पहले वो कांग्रेस में थे, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी के साथ वो भाजपा में गए। तो बात आती है आपस में भी, कभी-कभी बात आती है, महाराज कहाँ आप अभी भी वहाँ हैं कांग्रेस में, देखिए आपके साथ धोखा हो गया, आपको नहीं बनाया मुख्यमंत्री, निर्णय हुआ था वो लागू नहीं हुआ। तो वो बात अपने जगह है, लेकिन मेरा विचार व्यक्तिगत भाजपा के साथ मेल नहीं खाता। वैचारिक कोई दुश्मनी नहीं है, वो तो मेरे समधी हैं। उनके बयान के बाद तो प्रेम और बढ़ जाएगा अगर गुंजाइश है तो, कि उनने मेरे लिए ऐसा सोचा, अपने यहाँ राजनीतिक दल में भी बुलाने का उनने एक तरह से न्योता दिया।
प्रेम प्रेम किसके लिए बढ़ेगा?
प्रेम व्यक्तिगत, कोई पार्टी दूसरी है तो हम लोग तलवार थोड़ा ना चलाएंगे।
पार्टी के लिए तो नहीं।
भाजपा के लोग हैं तो तलवार चलाओ, काटो, भाजपा ही कांग्रेसियों को मारेंगे, कांग्रेसी भाजपा को मारेंगे, ये बेवकूफ़ी है। आप अपने जगह रहिए। मेरे भाजपा के कितने लोगों से अच्छे संबंध हैं, भाजपा के कितने लोगों से कांग्रेस के लोगों के संबंध हैं, अच्छे संबंध हैं, तो वो क्यों नहीं रहने चाहिए? वो सामाजिक परिवेश है, राजनीतिक परिवेश एक पृथक होता है। हम लोगों का परिवार नब्बे साल से, करीब करीब नब्बे साल हो गए होंगे, नौ दशक हो गए होंगे कि कांग्रेस के साथ हर ऊंच नीच की स्थिति में बना रहा। राजपाट गया, मैं बार बार कहता हूं कि कांग्रेस नहीं लिया, हम लोग महाराज थे, महाराजा थे सरगुजा के इस लोकसभा क्षेत्र का जो रियासत थी उसके हम लोग महाराज थे। किसने लिया राजा का राज? कांग्रेस पार्टी ने। जमीन सीलिंग में किसने ली? कांग्रेस पार्टी ने। और छोटी सीलिंग की किसने की? कांग्रेस पार्टी ने। प्रिवी पर्स प्रिविलेजेस लिया किसने लिया? कांग्रेस पार्टी ने। हम लोग का काम धंधा था किसने लिया? कांग्रेस पार्टी ने। तो क्या हम लोगों के हित के लिए जिस संगठन को देख रहे हैं उसको देखें या अपने हित को देखें? मैंने और परिवार ने हमेशा ये देखा कि कांग्रेस का जो माध्यम है काम करने का लोगों के बीच में, ये हम लोग को स्वीकार्य रहा। कांग्रेस भी हमारी देखभाल करती थी, हम भी कांग्रेस के नाम पे काम करते थे, हम सब सब मिल के काम करते थे। अभी कुछ दिनों से ज़रूर ऐसा लगता है कि जितना आ, सर पे हाथ या कंधे पे हाथ आ, होना चाहिए वो महसूस नहीं हो रहा, पर वो अपने जगह की बात है। बावजूद इसके मेरा व्यक्तिगत जो विचार है वो भाजपा में सम्मिलित होने का कभी नहीं हो सकता। व्यक्तिगत, घर के लोग क्या करेंगे मैं नहीं जानता, वो मेरे समधी हैं तो मेरे बच्चे के फादर इन लॉ हैं, उनकी बेटी भी आई है, वो क्या करते हैं, मेरे भाई क्या करते हैं, बाकी लोग क्या करते हैं, ये मैं नहीं कह सकता। लेकिन मैं भाजपा के मंच से अपने जीवन काल में प्रचार करता हुआ नहीं दिखूंगा।
आदि बाबा।
वो उनके उससे पूछना पड़ेगा आपको।
बाबा ये आरएसएस और भाजपा को।